सीकर जिले के लक्ष्मणगढ़ कस्बे में नाबालिग बालिका के अपहरण के बाद बलात्कार करने का सनसनीखेज मामला सामने आया। पीड़िता नाबालिग बालिका के पिता ने लक्ष्मणगढ़ थाने में मामला दर्ज करवाया है। जी आपको बता दें कि नाबालिग नेशनल हाईवे बावन पर बस स्टैंड के पास खड़ी थी और इसी दौरान पीछे से आ रहे ट्रक चालक ने नाबालिग बालिका को जबरदस्ती उठाकर ट्रक में डाल दिया और उसके साथ बलात्कार किया। पुलिस ने पीड़िता के पिता की रिपोर्ट के आधार पर मामला दर्ज कर पीड़िता का बोर्ड से मेडिकल करवाकर मामले की जांच भी शुरू कर दी है। लेकिन इन सभी मामलों से Rajasthan की साख दांव पर लग गई। मामला भले ही सीकर का हो, Udaipur का हो या फिर Alwar का हो, एक के बाद एक सनसनीखेज घटनाएं सामने आ रही है। और ऐसे में एक और घटना कि नाबालिग बालिका के साथ एक ट्रक चालक ने जबरदस्ती बलात्कार की घटना को अंजाम दिया और पुलिस अब इस मामले में सक्रियता दिखाते हुए जांच में जुट चुकी है।